Saudi Arabia ने लाखों की तादाद में नौकरी कर रहे भारत, पाकिस्तान समेत छह देशों के नागरिकों को बड़ी राहत दी है। इन देशों के लोगों को अब किसी तीसरे देश में चौदह दिनों तक क्वारंटीन में नहीं रहना होगा। यह नया आदेश इस साल एक दिसंबर से लागू हो जाएगा। पिछले साल फरवरी में वैश्विक स्तर पर कोरोना के प्रसार के बाद यात्रियों के सीधे प्रवेश पर रोक लगा दी गई थी। सऊदी प्रेस एजेंसी ने गृह मंत्रालय के सूत्रों के हवाले से यह बैन हटने की जानकारी दी है। सऊदी अरब ने ब्राजील, वियतनाम, इंडोनेशिया, मिस्र के लोगों को भी अब सीधे प्रवेश की अनुमति दे दी है। हालांकि इन सभी देशों से आने वाले नागरिकों को पांच दिन संस्थागत क्वारंटीन में रहना होगा। हालांकि यह उनके वैक्सीन लगाने की स्थिति पर निर्भर करता है। सऊदी अरब का स्वास्थ्य मंत्रालय लगातार सभी नियमों और कदमों की समीक्षा करता रहेगा। गृह मंत्रालय ने कहा कि जो लोग सऊदी अरब आना चाहते हैं उन्हें सभी तरह के स्वास्थ्य उपायों को मानना होगा ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि वे संक्रमण से मुक्त हैं। इससे पहले पिछली फरवरी में ब्रिटेन, साउथ अफ्रीका और ब्राजील के वेरिएंट के आने के बाद सीधे प्रवेश पर रोक लगा दी गई थी। इसके पीछे डर यह था कि इन नए वेरिएंट के आने से वैक्सीन कम प्रभावी हो जाएगी। बता दें कि भारत और संयुक्त अरब अमीरात समेत कई खाड़ी व अन्य देशों के बीच यात्रा करने वाले लोगों को इस समय परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। सभी एक ही सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर भारत की ओर से अंतर्राष्ट्रीय से उड़ान सेवाओं पर लगा बैन कब हटेगा। इसकी वजह से न सिर्फ दोनों देशों के बीच एयर रूट पर यात्रियों की भीड़ बढ़ रही है, बल्कि किराया भी आसमान छू रहा है। लेकिन यू ए ई जाने वाले या भारत से आने वाले यात्रियों को जल्द ही इस असुविधा से राहत मिल सकती है। नागरिक उड्डयन सचिव राजीव बंसल ने बुधवार को कहा कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान सेवाओं के इस साल के अंत तक सामान्य होने की उम्मीद है। कोविड महामारी के कारण पिछले साल मार्च के बाद से भारत में आने वाली और यहां से अन्यंत्र जाने वाली अंतर्राष्ट्रीय यात्री उड़ान सेवाएं निलंबित हैं। भारत ने अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के संचालन के लिए पच्चीस से अधिक देशों के साथ एयर बबल समझौता किया है। वैश्विक गंतव्यों तक उड़ान सेवाएं सामान्य होने के बारे में बंसल ने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान सेवाओं के बहुत जल्द और इस साल के अंत तक सामान्य होने की उम्मीद है। एयर बबल समझौता दो देशों के बीच उड़ान सेवाओं को फिर से शुरू करने की एक अस्थायी व्यवस्था है। द्विपक्षीय एयर बबल समझौते के तहत दोनों देशों की एयरलाइंस कुछ शर्तों के साथ अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें संचालित कर सकती हैं।